28 मौतों के बाद जागा प्रशाशन, कोट ने लगाई फटकार राजकोट टे आरपी गेम जोन हादसे की सुनवाई करते हुए गुज्राद खाई कोट ने राजकोट महानगर पालिका प्रशाशन को जम कर फटकार लगाई है कोट ने कहा कि बच्चों समेट 28 लोगों की मौत के बाद आपको अब पता चल रहा है कि शहर में दो गेमिंग जोन बेना परमीशन के चल रहे हैं क्या आप अंधे हूग गए हैं या फिर सो रहे हैं राजकोट ने गेमिंग सेंटर अन्रधिकृत परिस्तर में बताया गया था कि फायर सेफटी की एनोस से भी नहीं के गई थी और ये सब कुछ पहले चार साल से चल रहा था अब हमें नगर प्रशाशन और गुजरा सरकार पर बलकूल भरुसान नहीं रहा कोट ने कहा कि ये तरास नहीं आखे खोलने वाली है सबसे दुखत बात ये है कि इसमें मासुम बच्चों की जान गई है गुजरात हाई कोट ने 26 मई 2024 को राजकोट टी आरपी गेम जोन हासे पर एक्शन लेकर सुनभाई शुरू की थी हाई कोट ने रविवार को भी सुनभाई की राजकोट पुलिस कमिशनर ने कोट को बताया कि टी आरपी गेम जोन को कोई एजाज़त नहीं दे गई थी कोट ने पुलिस और नगर निगम से 3 जून तक हल्फ नामा देने को कहा है 6 जून से इस केस की सुनवाई शुरू होगी